Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने infrastructure के चैप्टर में हेल्थ टॉपिक को पढ़ेंगे। लास्ट वीडियो में हमने हेल्थ का मीनिंग पढ़ा था, तो हेल्थ के मीनिंग में क्या पढ़ा था हमने? क्या सिर्फ फिजिकली फिट होना हेल्दी होता है? तो नहीं, सिर्फ फिजिकली फिट होना नहीं, बल्कि मेंटली फिट होना, सोशली फिट होना हेल्दी होता है। सिर्फ अपने आप से, मतलब अपने आप से डिजीजेस को हटा देना हेल्दी नहीं है, यानी कि सिर्फ अ, अगर हमें बीमारियां नहीं है तो हम हेल्दी हैं, ऐसा नहीं है। हमें उसके साथ साथ मेंटली फिट, सोशली, उसे हम कहते हैं हेल्थ, राइट, एक हेल्दी पर्सन। अब हमारे इंडिया में जो हेल्थ का सिस्टम, अ, चल रहा है उसको थ्री टायर सिस्टम कहते हैं, यानी कि हेल्थ infrastructure को थ्री टायर सिस्टम से ऑपरेट किया जा रहा है। पहला है guys primary health care. Primary health care किसे कहते हैं? जो हमारे, अ, छोटे इलाकों में छोटे लेवल पर जो नर्सिंग होम या फिर आप कह सकते हो हेल्थ सेंटर्स चलाए जा रहे हैं, उनको प्राइमरी हेल्थ केयर कहते हैं। जैसे दिल्ली में मोहल्ला क्लिनिक चलाए जा रहे हैं तो उनको प्राइमरी हेल्थ केयर कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर बड़ी बीमारियों का इलाज नहीं होता, यहाँ पर छोटे मोटे बुखार वगैरह, खांसी जुकाम का इलाज होता है और उनकी दवाई दे दी जाती है। ये health care centre generally education provide करने में यूजफुल होते हैं, लाइक लोगों को अवेयर कराने में अबाउट द डिजीज़, कौन सी बीमारी फैल रही है, आप उससे कैसे बच सकते हो, तो उसमें इन्हें यूज़ किया जाता है। यानी कि ये ज़्यादा अवेयरनेस करते हैं, क्योंकि एक मोहल्ले में हर जगह पर हर मोहल्ले के अपने हेल्थ केयर सेंटर है, दिल्ली में भी है और हर जगह पर होते हैं, जैसे स्मॉल टाउन में एक हेल्थ केयर सेंटर होता है। इसके बाद गाइस आता है आपका secondary health care. Secondary health care क्या है? जो प्राइमरी में नहीं सेवा मिलती वो सेकेंडरी में मिलती है। तो जैसे थोड़ी सी और ज़्यादा फैसिलिटी, अब सबको बुखार और खांसी जुकाम तो नहीं होगा ना, उससे बढ़कर भी चीज़ें होती हैं। अब अगर किसी को सर्जरी करानी है या फिर किसी को कुछ हार्ट की दिक्कत हो जाती है या फिर किसी का बीपी बढ़ जाता है, किसी को ईसीजी कराना है, शुगर टेस्ट कराना है, तो वो सब चीज़ें सेकेंडरी हेल्थ केयर सेंटर पर होती हैं। तो ये थोड़ा सा इससे क्या है, अपग्रेड हो रखा है, प्राइमरी से हेल्थ, अ, सेकेंडरी अपग्रेडेड है, यहाँ पर ज़्यादा फैसिलिटी आपको मिलेगी, ठीक है। ये थोड़े से बड़े-बड़े टाउन्स में अवेलेबल होता है, यानी कि थोड़ी अच्छे लेवल पर इसे ऑपरेट किया जाता है। उसके बाद थर्ड है गाइस हमारा टर्शरी हेल्थ केयर। ये बोला जाए तो मतलब सुपर स्पेशल हॉस्पिटल्स होते हैं जहाँ पर वो इलाज किया जाता है जो कहीं और नहीं होता है। तो जैसे दिल्ली में हमारा एम्स है, ठीक है, एम्स क्या है, All India Institute of Medical Science, और ये हॉस्पिटल भी है। तो यहाँ पर हाईटेक मशीन्स है, बड़ी महंगी महंगी मशीन्स है और सारी उन बीमारियों का इलाज होता है गाइस जो छोटे हॉस्पिटल में या कहीं पर नहीं हो पाता है, जैसे आपके ब्रेन में या फिर कैंसर की बीमारी या फिर कुछ और भी ऐसी बीमारियाँ जो शायद हमने नहीं सुनी है, तो उन सब का इलाज एम्स में होता है। तो ये सुपर स्पेशल हॉस्पिटल होता है जहाँ पे बहुत बड़ा होता है, बहुत पैसा लगा होता है इस हॉस्पिटल में, बहुत महंगी महंगी मशीन्स होती है और हाईटेक मशीन्स हैं, न्यू टेक्नोलॉजी की मशीन्स हैं। तो वो कौन सा है, टर्शरी हेल्थ केयर है।
ठीक है, तो लाइक आप ये समझ सकते हो ये बहुत स्मॉल टाउन में, ये थोड़े बिग टाउन में, और ये क्या होता है एक अच्छे बड़े लेवल पे स्टेट वाइज हो सकता है, आपका नेशन वाइज हो सकता है। अब दिल्ली में जो एम्स है उसमें हमारे देश के हर एक कोने से लोग आकर इलाज कराते हैं, तो ये टर्शरी में आता है। ठीक है, तो इस तरीके से हेल्थ केयर सिस्टम को चलाया जा रहा है। अगर छोटी मोटी बीमारी है यहाँ से, अगर सर्जरी वगैरह करानी है, ईसीजी कराना है, तो हमारे यहाँ पे बहुत सारे हमें एरिया में हॉस्पिटल्स, नर्सिंग होम नज़र आते हैं। लेकिन जब बड़ी बीमारी हो जाती है तो हमें एडवांस जगह पर जाना पड़ता है, तो वो बहुत जगह नहीं होती, वो एक आधी जगह ही होती है। ठीक है, तो उसे टर्शरी हेल्थ केयर कहते हैं। अब इसके बाद हम बात करेंगे guys role of a private sector. Generally जब हम बात करते हैं तो हम प्राइवेट सेक्टर को बड़ा ही नेगेटिव लेते हैं, यानी कि यानी प्राइवेट हॉस्पिटल बहुत पैसा खींचते हैं, बहुत ज़्यादा लूटते हैं, हम ऐसे वर्ड यूज़ करते हैं। बट कहीं ना कहीं ये सच हो सकता है, बट इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है इंडिया के हेल्थ infrastructure में। कैसे? जो इंडिया के सत्तर प्रतिशत हॉस्पिटल्स हैं वो प्राइवेट सेक्टर रन करता है, यानी कि अगर इंडिया में सौ हॉस्पिटल्स हैं उनमें से सत्तर हॉस्पिटल आपके प्राइवेट हैं। तो आप समझ रहे हो कि सत्तर हॉस्पिटल प्राइवेट हैं और वो इलाज प्रोवाइड करा रहे हैं, क्योंकि सरकारी हॉस्पिटल इतने सफिशिएंट नहीं है कि वो सारे लोगों का इलाज करा सके। तो प्राइवेट एंटरप्राइजेज आए और उन्होंने बहुत अहम भूमिका निभाई। सेकेंड गाइस, टू फिफ्थ जो बेड्स है, यानी कि जितने बेड्स हमारे टोटल हॉस्पिटल्स में अवेलेबल है उसमें से टू फिफ्थ पर हिस्सा किसका है? प्राइवेट हॉस्पिटल्स का है। तो ये भी एक बड़ी अहम भूमिका है जो हमारा प्राइवेट सेक्टर निभा रहा है। इसके अलावा सिक्सटी परसेंट डिस्पेंसरीज जो है वो प्राइवेट एंटरप्राइजेज रन कर रहे हैं। तो सिक्सटी परसेंट डिस्पेंसरी हमारी प्राइवेट है, जहां पर हम अपने छोटे मोटे इलाज कराने पहुंच जाते हैं। उसके बाद eighty percent out patients and forty percent in patient, यानी कि एटी परसेंट आउट पेशेंट जो आते हैं और सेम डे निकल जाते हैं। फोर्टी परसेंट इन पेशेंट कौन से? जो स्टे करके जाते हैं आराम से, मतलब उनकी बीमारियों का इलाज होता है, तो उनको ये ऑपरेट देखता है कौन? प्राइवेट सेक्टर। क्योंकि सरकारी में पता क्या है गाइस, एक बेड है और उस पर बीमार लोग तीन तीन लेटे होते हैं, ठीक है, क्योंकि नंबर ऑफ बेड्स कम है, यानी कि हॉस्पिटल एक है, वहाँ पे चार बेड्स की अगर सुविधा है या चालीस बेड की सुविधा है, ठीक है, तो वहाँ पे लोग जो हैं वो चार हज़ार पहुँचे हैं, तो सबको तो जगह नहीं मिल सकती, इसलिए वहाँ पे एडजस्टमेंट होती है। तो ये जो आंकड़ा है इसको कम करने के लिए प्राइवेट सेक्टर ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया कि भैया सब लोग इधर नहीं जाते, अब जिनके पास पैसा है वो थोड़े से प्राइवेट सेक्टर में चले जाते हैं, तो दो हज़ार अगर जिनके पास पैसा नहीं है जो सरकारी में इलाज करा रहे हैं या वहाँ प्रेफर करते हैं, तो बाकी बचे दो हज़ार प्राइवेट में निकल जाते हैं। तो यहाँ पर थोड़े से जनसंख्या कम हो जाती है, क्योंकि आपको पता है हमारे देश में जनसंख्या लाइक बेहिसाब बढ़ रही है। ठीक है, तो प्राइवेट सेक्टर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। इसके अलावा गाइस 2001 और 2 के डेटा के हिसाब से हमारे यहाँ पर 13 लाख प्राइवेट एंटरप्राइजेज हैं और जिन्होंने 22 लाख लोगों को एम्प्लॉयमेंट दी है, तो काफ़ी एम्प्लॉयमेंट जनरेट भी करी है इन्होंने, जो कि इकॉनमी के लिए अच्छी होती है। इसके अलावा गाइस एक पॉइंट की बहुत सारे एनआरआईज और रिच मतलब लो, अमीर लोग या फार्मास्यूटिकल कंपनी जो दवाइयाँ बनाने वाली कंपनी है, उन्होंने बहुत सुपर स्पेशल हॉस्पिटल खोले हैं अमीर लोगों के लिए, ताकि उन्हें अट्रैक्ट कर सके कि भाई आओ हमारे यहाँ पे बड़ी फैसिलिटी है, यहाँ इलाज कराओ। बहुत सारे ऐस-, ऐसे हॉस्पिटल है जहाँ पे टीवी, जहाँ पे फ्रिज और बहुत सारी फैसिलिटी दी जाती है और खूब पैसा भी उनसे लिया जाता है उन सारी सर्विसेज का। तो ये सिस्टम इंडिया में चल रहा है और कौन चला रहा है? प्राइवेट सेक्टर। सरकारी अपना काम कर रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर अपना कर रहा है, बट प्राइवेट सेक्टर की जो भूमिका है, रोल है, आप उसे नेग्लेक्ट नहीं कर सकते, नेगेटिव ज़्यादा नहीं ले सकते, क्योंकि उन्हें कहीं ना कहीं देश के नेशनल लेवल पर देश की सेवा करी है। इतने लोगों को जो यहाँ पर इलाज नहीं करा सकते और उनके पास पैसा है तो वो यहाँ खिसक सकते हैं प्राइवेट में, राइट। जबकि आप अगर देखोगे तो हम जब स्मॉल लेवल पर बात करते हैं तो हम प्राइवेट सेक्टर को थोड़ा सा नेगेटिव ले लेते हैं, जो कि हमें दिखता भी है कई बार, लेकिन प्राइवेट सेक्टर की इंपॉर्टेंस भी काफ़ी है हमारे देश में। तो आई होप गाइज आपको ये कंसेप्ट समझ आया होगा, और अगर कोई डाउट है तो इंस्टाग्राम पर या फिर यूट्यूब पर पूछ लेना। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो ऐसे नहीं जाना, लाइक करके जाना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.